Haridwar में नगर निगम का टैक्स आधा है और हमारे यहाँ दुगना है। ये सब जो प्रोग्राम है मेरे, मैं जनता मुझे आशीर्वाद देगी तो मैं अपने अनुभव का पूरा प्रयोग करूँगा।
अभी हम मौजूद हैं गणेशपुर के प्राचीन मंदिर में। हमारे साथ मौजूद हैं रविंद्र खन्ना जी। सर, क्या कहना चाहेंगे, क्या कार्यक्रम था आज?
आज गणेश पूजा का कार्यक्रम था और मैं पिछले वर्ष भी यहाँ आया था। गणेश जी की हमारे गणेशपुर वासियों के लिए और पुरानी पूरी दुनिया के लिए अपना आशीर्वाद बना रहे और हम सब लोग जितने भी गणेशपुर के हैं, पूरे शहर के हैं, पूरे वतन के, देश के हैं, हमें गणेश भगवान का ऐसी आशीर्वाद मिलता रहे और बहुत अच्छा लगा। हमारे गणेशपुर के बहुत ही अच्छे लोग हैं, उन्होंने ये प्रोग्राम काफ़ी वर्षों से कर रहे और मुझे भी बुलाया। मेरा ये सौभाग्य था कि मैं इन लोगों से भी मिला और भगवान के मुझे दर्शन हुए, तो मेरा सौभाग्य है मैं यहाँ पर आया।
सर, फाइव टर्म के आप पार्षद भी हैं, पहले जब वार्ड मेंबर होते थे, नगर पालिका, नगर निगम, बहुत कुछ बदलाव देखे हैं। अभी मेयर के लिए भी आप दावेदारी करने के उसमें हैं, अभी प्रयास में हैं, तो अभी कैसे देखना चाहें गणेशपुर की जो मुख्य समस्याएं हैं?
देखिए, सबसे जो बड़ी परेशानी है वो ड्रेनेज सिस्टम की है। मुझे सबसे पहले अगर गणेश भगवान का और गणेशपुर वासियों का आशीर्वाद मिला तो सबसे पहला मेरा काम ड्रेनेज सिस्टम को ठीक करना होगा। दूसरा, यहाँ पर एडीपीपी की पाइपलाइन डलने से काफ़ी लोगों के मकानों को बहुत नुकसान हुआ, जिसका मेरे पास आज भी सबूत है। वो सबूत ये है कि जो ठेकेदारों ने यहाँ काम किया, उन्होंने गणेशपुर वासियों के लिए अब पैसा रिलीज कराया और जो जनता को पैसा मिलना चाहिए था वो मेरे पास सूचना के अधिकार में सारे कागज हैं, उनको पैसा नहीं मिला। यहाँ पर इतना उसमें रोष रहा और लोगों ने, जनता ने इतनी आवाज़ उठाई, जनप्रतिनिधियों ने उठाई, लेकिन यहाँ की सरकार को ये बिल्कुल भी अफसोस नहीं हुआ कि हमारी जनता के इतने मकान टूटे, इतनी परेशानी हुई। यहाँ के पार्षदों ने बहुत संघर्ष करके उस ट्वेल्व के बारे में ताला भी लगाया, सब लोगों को पता। देखिए, हम लोग पार्षद हैं भी, हमारी पावर बड़ी नहीं है। पावर में है आज की डेट में एमपी, एमएलए और मेयर थे, मेयर हमारे यहाँ रहे नहीं। तो हमारा यथक प्रयास ये है कि हम अच्छे से अच्छे काम करें, अपनी जनता की सुविधा करें और वो करोड़ों रुपया ऐसे ही हमारा वेस्ट गया। जैसे कि पाइपलाइन पहले छः इंच की थी, अब बल्कि चार इंच की डाल दी, उससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ जनता को। और पाँच छः सौ करोड़ रुपए का हमारा जो शहर है वो और अच्छाई के बजाय नरक की तरफ चला गया।
आप पाँच साल जनता के बीच में रहे हैं, देखा है आपने, ग्राउंड लेवल पे आपने रियलिटी देखी है, तो एक कहीं ना कहीं समस्याएं थी, दरार भी आई थी और तालाब की वजह से भू धसाव भी हुआ था। उसके लिए अगर बेबी खन्ना जी मेयर बनते हैं, क्या प्लान ऑफ एक्शंस रहेंगे?
देखिए, मैं अगर आपने आ, मेरे को मेयर बना मैं रूड़की का, तो जो भी समस्याएं जोनल हैं, चाहे वो गणेशपुर की हो, चाहे वो कृष्णा नगर की है, चाहे वो मोहनपुरे की है, चाहे सिविल लाइन की है, चाहे अंबर तालाब की है, चाहे कहीं की है, मेरा प्रयास ये रहेगा, जो मेरी पाँच पाँच योजना का मुझे एक्सपीरियंस है, उसमें मेरा यही रहेगा कि मैं सबसे पहले जो जनता के हितों के काम है उसमें बहुत तेज़ी से वो कार्य करूंगा। सफाई व्यवस्था है, टैक्स है यहाँ पर रूड़की के अंदर, Haridwar में भी नगर निगम है, रूड़की में भी है। Haridwar में नगर निगम का टैक्स आधा है और हमारे यहाँ दुगना है। ये सब जो प्रोग्राम है मेरे, मैं जनता मुझे आशीर्वाद देगी तो मैं अपने अनुभवों का पूरा प्रयोग करूंगा और जनता के हितों में सब काम करूंगा।
सर, कहीं ना कहीं देखा गया Uttarakhand में डबल इंजन की सरकार बताया जाता है, लेकिन महिला सुरक्षा को लेके असंवेदनशीलता देखी गई है, तो महिलाओं के लिए क्या स्पेशल?
महिलाओं की बात बताऊं, आप सरकारें सारी बोलती है कि महिलाओं के लिए हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। आप अभी हल्द्वानी का केस देख लीजिए, किसी भी पार्टी के लोगों ने उस केस को नहीं उठाया और उस नर्स के साथ ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण वो हुआ, उसका मर्डर कर दिया, आज तक के कोई गिरफ्तारी नहीं, कुछ नहीं हुआ उसका वो हुआ। तो महिलाएं तो सुरक्षित नहीं है डबल इंजन की सरकार में। ये तो सब कहने की बात है कि सुरक्षित है, सुरक्षित नहीं है। सुरक्षित होने का मतलब ये है कि हम रात को आधी रात, आप Haridwar में देख लीजिए, अभी डकैती बढ़ी पाँच करोड़ रुपए की, उन डकैतों का सारे तस्वीर सीन सब चीज़ आ चुके, लेकिन उसके बाद भी व्यापारियों को सड़क पे आना पड़ रहा है और सड़क पे आने के बाद भी व्यापारियों का आज तक के कोई प्रोग्राम नहीं हुआ कि वो सुनार का जो डकैती पड़ी उसे अपराधियों को पकड़ा जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ रविंद्र खन्ना जी। अभी जो गणेश जो हमारा एक वो चल रहा है विसर्जन का भी प्रोग्राम है और विराजमान किया गया है आज। ऐसी खबरों को देखने के लिए बने रहिए the Newswala network के साथ। धन्यवाद।